Hello friends, good morning, om shanti. मैं हूँ श्रद्धा, आपके लिए फिर एक नई मोटिवेशनल inspirational story को लेकर। आशा करती हूँ आपको मेरी स्टोरियाँ अच्छी लग रही होगी। आप इसे पसंद कर रहे हैं, इसे लाइक कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, सब्सक्राइब कर रहे हैं, उसके लिए बहुत बहुत thanks. दोस्तों, आप इन कहानियों को पढ़ भी सकते हैं मेरे ब्लॉग चैनल पर, जो मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों में डाली हुई है। आपको जो ब्लॉग की लिंक है वो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो आप उसे जा सक जाकर पढ़ सकते हैं। और जिस तरीके से आपको यह कहानियाँ अच्छी लग रही है और आपके लाइफ को मोटिवेट कर रही हैं, प्लीज़ इसे शेयर करिए ताकि ये दूसरों की लाइफ की प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व कर सके और दूसरों को भी मदद करने में हेल्पफुल हो सके। तो चलिए आज की हमारी जो स्टोरी है जिसका नाम है ईमानदारी। हाँ जी दोस्तों, Honesty, जो आज की दुनिया में हमको देखने को नहीं मिलती, ये उसी चीज़ पे बेस्ड कहानी है। इस स्टोरी में बताया है कि कैसे एक राजा परीक्षा लेता है अपने उत्तर उत्तराधिकारी के चुनाव के लिए, और कैसे एक असफल व्यक्ति उस अनुत्तीर्ण परीक्षा में उत्तीर्ण हो जाता है, कैसे वो राजा के उस उत्तराधिकारी के लायक बन जाता है। तो चलिए आज की कहानी को सुनते हैं। एक राजा ने अपने उत्तराधिकारी के चुनाव के लिए राज्य के नौजवानों को एक एक बीज दिया और कहा, इसे गमले में लगाकर सींचना और एक साल के बाद मेरे पास लेकर आना। जिसका पौधा सबसे अच्छा होगा उसे राजा बनाया जाएगा। राजा ने ये परीक्षा ली थी। अब बीज लेकर सब खुशी-खुशी घर लौट गए। पाँच छः दिन गुजर जाने पर जब बीज अंकुरित नहीं हुआ तो सबने उसी प्रकार का बीज नर्सरी से खरीद कर अपने अपने गमलों में लगा लिया और जी जान लगाकर उसमें खाद पानी से उसकी संभाल करने लग गए। लेकिन एक बिरजू नाम का नौजवान ही ऐसा था जो अपने खाली गमले को देखकर चिंतित तो था, पर उसने बाजार से दूसरा बीज खरीदने का दुस्साहस नहीं किया। निश्चित समय पर सभी ने बड़े-बड़े पौधों वाले गमले राजा के सम्मुख पेश किए। केवल एक बिरजू ही एक कोने में डरा सहमा खड़ा था अपने खाली गमले के साथ। राजा ने उसे अपने पास बुलाया और घोषणा की कि बिरजू ही मेरा उत्तर उत्तराधिकारी है। जब जनता ने उसके खाली गमले को प्रश्नवाचक नज़रों से देखा तो राजा ने इसका रहस्य खोला।
कि वास्तव में जो बीज मैंने आप सबको दिए थे वो बीज उबले हुए थे। बिरजू पूरा साल उसी उबले बीज की को ईमानदारी से सींचता रहा, जबकि सभी लोगों ने अपने राज्य भाग्य पाने के लालच में बीज को बदल दिया। ये बड़े बड़े पौधे इन सभी की बेईमानी की कहानी कह रहे हैं। बिरजू एकमात्र ऐसा ईमानदार लड़का है जिसने बीज नहीं बदला और उसी को पूरे वर्ष ईमानदारी से अंकुरित करने का प्रयास करता रहा। बीज को अंकुरित होने ही नहीं था, लेकिन बिरजू ने हिम्मत और ईमानदारी से अपना खाली गमला ही मेरे पास लेकर आया। ये बहुत बड़ी बात है कि उसके बीज, उसका जो बीज था उसे तो नहीं पता था कि बीज में कोई भी आ, जो है वो अंकुर फूटने वाला ही नहीं है, लेकिन फिर भी उसने इतनी हिम्मत रखी कि राजा के पास वो खाली गमला लेकर जा सका। ईमानदारी से उसने हिम्मत नहीं हारी कि भले ही वो बीज जो है वो फल नहीं दे रहा है, वो पौधा नहीं पनप रहा है, लेकिन फिर भी वो उसकी केयर करता रहा। राजा ने घोषणा की कि हर राज्य की जनता ये उम्मीद करती है कि उसका राजा हिम्मत वाला और ईमानदार हो, और बिरजू में अपने इसी हिम्मत और ईमानदारी का परिचय दे दिया है, इसीलिए इस राज्य का अगला राजा बिरजू ही होगा। जब हम अपनी बुद्धि रूपी ज़मीन में ईमानदारी का बीज रोपण कर उसे सींचेंगे तो विश्वास रूपी मीठे फल निकलेंगे। हाँ दोस्तों, यही है आज हम क्या कर रहे हैं। लोग प्रशंसा पाने के लिए झूठ का सहारा ले रहे हैं, बेईमानी का सहारा ले रहे हैं, लेकिन सच तो बिटो नच। सच की नाव हिलती डुलती ज़रूर है, लेकिन डूबती कभी नहीं। सच का, ईमानदारी का बीज अगर आपने बोया है तो विश्वास का जो रोपण आपने किया है, जो मीठे फल आपको मिलने वाले हैं, वो आपको झूठ बोलने से नहीं मिल सकते। चाहे आप आज भले कितने भी खुश हो जाएं कि मुझे इतना पैसा मिल गया, मुझे इतना नाम मान शान मिल गया, मेरी वजह से ऐसा हुआ, लेकिन कल वो जाकर के सच्चाई जो है वो कभी छुप नहीं सकती, वो कहीं ना कहीं बड़े रूप में जाकर के निकलेगी। और जिसने ईमानदारी का बीज बोया है, भले ही उसको उसका फल लेट मिलेगा, लेकिन जब लोगों को उसकी बात पर यकीन हो जाएगा, जब उसके सामने सच आ जाएगा, तो जो विश्वास उसके लिए, जो सम्मान, जो आदर लोगों के मन में उस व्यक्ति के लिए होगा, वो व्यक्ति के मन, वो व्यक्ति के लिए जो आदर होगा वो बेईमान और बे, बेईमान और अविश्वासी व्यक्ति के लिए कभी नहीं हो सकता।
तो अच्छाई का बीज सींचने पर सच्चे दोस्तों की हमें प्राप्ति होती है तथा नम्रता का बीज डालने पर हमको महानता रूपी फल निकलता है। यदि बेईमानी का बीज डाला तो अविश्वास के कांटे निकलेंगे जो बाद में जाकर तकलीफ़ देंगे। फिर हमें लगता है कि हमने ऐसा कभी किया नहीं, फिर हमारे साथ ऐसा क्यों हुआ। जो दोस्तों आज हम भुगत रहे होते हैं, जो कोई हमारे साथ कुछ गलत कर रहा होता है, तो वो हमारे वही बोए हुए कांटे हैं। और आपके साथ अगर एक बार कोई बुरा कर दे तो दूसरी बार क्या आप उसे चांस देंगे? आप खुद बोलेंगे कि हम एक बार इसको परख चुके हैं, ये पहले भी हमारे पैसे लेकर भाग चुका है, पहले भी इसने हमको झूठ बोलकर लड़वाया था, तो अब मैं इस बात पर विश्वास कर ही नहीं सकता। स्वार्थ का बीज अगर आपने डाला है तो आप हमेशा अकेले रह जाएंगे, और अगर आपने निस्वार्थ भाव का बीज बोया है तो आपको सभी की दुआएं मिलती रहेगी, पूरा विश्व आपके साथ हो जाएगा। अगर आपने पाप का बीज डाला तो आप अपराध बोध की झाड़ियाँ ही उगाते रहेंगे, जीवन भर आप उस अपराध से निकल नहीं पाएंगे। अगर आपने कोई गलती कर दी तो सोचिए आपने जो पाप किया वो पाप आपको अंदर ही अंदर खाता रहेगा। चाहे आपने चोरी करी, चाहे झूठ बोला, चाहे कोई बात छुपाई, तो वो अंदर ही अंदर आपको याद आती रहेगी। आपका मन उसके लिए कभी गवाही नहीं देगा। अगर आप लालच करेंगे तो स्वयं का ही नुकसान होगा। इसलिए क्या बीज लगाना है इसकी सावधानी हमें खुद को रखनी है। आज लगाए बीज के आधार पर ही हमें हमारे भविष्य की फसल मिलेगी। आज श्रेष्ठ कर्मों के बीज डालेंगे तो हमें भविष्य में अच्छे मीठे फल खाने को मिलेंगे, और बुरे कर्मों के बीज डालने पर भविष्य में उनकी कीमत भी हमको ही चुकानी पड़ेगी। इसलिए दोस्तों हमेशा ईमानदारी के बीज बोइए, निस्वार्थ भाव के बीज बोइए, अच्छाई और सच्चाई के बीज बोइए, नम्रता के बीज बोइए। ये ज़रूर आपको आज नहीं दिखाई देंगे, लेकिन समय आने पर ये बीज ही आपको फलदायक वृक्ष के रूप में आपकी छाया बनकर साथ रहेंगे। और यही बीज का फल ना जाने आपको किस रूप में, किस दुआ के रूप में मिल जाए, कैसे साथ के रूप में मिल जाए। तो अच्छे बीज, ईमानदारी के बीज बोते रहिए। om shanti.